आज बिल्लाहि में शहीत वाने रौजीम बिस्मिल्लाहित रौख्माने रहीम असलाम लेकुम दोस्तों उमीद है आप लोग करियर से होंगे दोस्तों मौसिन एक बार फिर अपने चैनल वी ट्विपल एस विरिचुल स्टूडन्ट सपोर्ट फर्विसिव में आप लोगों को फुशाम दीद कहता है दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो MKT 501 मार्केटिंग मैनेज्मेंट का जो हमारा कुईव नंबर वन आया हुआ है वो सवाले से है तो आईए हम लोग अपना कुईव देखते हैं इसमें फर्स्त कॉप्चन है विच ओफ दा फॉलविंग ऑप इसके अंदर हमारा ठीक जवाब आ जाएगा नेक्स है इन फिल इन जी ब्लैंक स्टेज ऑफ प्रोड़क्ट लाइफ साइकल अप्रोड़क्ट बिकम वेरी पॉपुलर देर्वाइव सेल्स प्राइव एंड प्रॉफिट इंप्रॉव इंट्रोडक्शन है इसमें ग्रोथ ह लिए है मिचररटी है और ट्रिकलाइन है तो हमारी जो मिचररटी वाले स्टेज है यह कैसी स्टेज होती है बिल्कुल पॉपलर हो जाती है और वह स्टेजिस जो है वो राइस और प्रॉफिट जो है वो दिन में था वैलन्स लाटा अना रेसर्स एस captive i p imperative हैवगा चेट किанич स्कीमिंग का मतलब गढ़ा तो स्कीमिंग प्राइस जो है वह मतलब सबसे ज्यादा प्राइस होती है तो इसलिए हमारा जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है वह इसका ठीक जवाब आ जाएगा तर्चा नमबर फोर है जी अदेंटिफाइटी प्रोड़क्ट डैट कंज्यूमर इसमें हमारी जो कन्विनियन्स प्रोड़क्ट है यह मतलब एसी प्रोड़क्ट है जिसमें मतलब कम एफ़र्ट के वरी कफ्टमर जो है वह उसको परचेज कर लेता है नेक्स्ट है जी फिट नमबर पे बिजनिस बायर्व बाय गुड्व इन ओर तो मेक और रिजेल अप्र ख्रोड़क्ट्ट तो अधर ओनव फिर इन कर इस प्रूफिट बीज मार्कश् 2 पर्ली मेर्पिस् कोलोड़ त शब application मार्केश बार्व कोरी मोड्व यह टीं मुंड बीर जुड्व मार्केश ब्याइब यह स्नवड के और यह यहाजम गंश्यृon बर्चेज इंपल्स गूड यह इसका ठीक जवाब आ जाएगा इसमें हमारा जो सेकंड वाला है इंपल्स गूड यह इसका ठीक जवाब आ जाएगा इसमें हमारा जो सेकंड वाला है ग्रोफ स्टेज वो इसका ठीक जवाब आ जाएगा नेक्स्ट है जी बीच अफ फॉलोविंग नाट एन एक्स्टरनल सोर्स ऑफ आईटिया जुनरेशन इसमें टॉप मेनेजमेंट है यह हमारे एक्स्टरनल इन्वार्मेंट से होती है और जो टॉप मेनेजमेंट आफ दा कंपनी होती है वो हमारी कंपनी की इंटर्नल होती है तो इसमें फस्ट वाला जो है वो हमारा इसका ठीक जवाब आजाएगा नेक्स है जी जिए वेच ऑफ फालोविंग एफ दिमार्कि दॉम इन्नस दॉप फ्रेटेजिए टीप आइएँ इसके अंदर्र आएगा नेक्स है जी दा प्राइस विच इज लोर दन नॉमिनल प्राइस अफ़र्ड एज इन इंसेंटिव तो बायर तो में आउट परजेश भी फॉर पर्टिकुलर टाइम इपकॉर सीजनल डिस्टाउंट है कि इंट दॉत के ऊपर एक मतलब हमें मिलता है तो उसक वाव जो है वह उसके अनलहाँ की जवब आ जाएगा इसमें नेक्स है जी, फिलिनी ब्लैक्स is a strategy that uses the operations and processes of business to create, to cater for the needs of individual customer throughout the time that he stays with organization and thereby undergoes all kind of experience. इसमें customer experience management है, customer life value, world time value है, customer experience है और customer value है, तो इसमें customer experience management जो है, first वाला वो हमारा इसका ठीक जवाब आजाएगा, इसको C.E.M. strategy भी कहते हैं, नेक्स है जी, buying and selling of mass consumer goods and services come under which of the following market, business market है, global market है, consumer market है और government market है, तो थार्ड वाला जो है consumer market, वो I think इसका ठीक जवाब आजाएगा, नेक्स है जी, in fill in the blanks, communicate products and services pricing for strategy and channel should be interlinked, integrated marketing है, relationship marketing है, societal marketing है, और internal marketing है, तो इसमें I think फ़ाला जो है, integrated marketing वो इसका ठीक जवाब आजेगा, नेक्स है, mandatory labeling have been major battleground between the consumer and advocate since many years because it includes information about ingredient है, price feature and none of the given option है, तो इसमें को फ़ाला ingredients, वो इसका ठीक जवाब है, लास्ट कॉस्चन है, जी, which of the following strategy focus on the brand image and unique feature of the product satisfy need of the customer, differentiation for strategy है, cost leadership for strategy है, focus differentiation for strategy है, और segmentation for strategy है, तो इसमें हमारे जफ़ास्ट वाला है, differentiation for strategy, यह इसका ठीक जवाब है, दोस्तों यह था हमारा quiz, MKT 501 Marketing Management का, मौफिन भाई की website www.ff.com और मौफिन भाई का YouTube channel youtube.com slash vff4u देखते रहिए, और मौफिन भाई को दुआ में याद रखिए, thank you very much दोफ्तों, अला हाफिव!